नमस्कार दोस्तों, अभी अभी बहुत बड़ी खबर निकल कर सामने आई है। आपको बता दें, बिहार में एक बार फिर सियासी भूचाल आ गया है। Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू और भारतीय जनता पार्टी में फूट पड़ती हुई दिखाई दे रही है। अब Nitish Kumar ने भारतीय जनता पार्टी से बदला लेने का पूरा मन बना लिया है। क्या Nitish Kumar पलटी मारेंगे? क्या NDA छोड़कर Nitish Kumar तेजस्वी यादव के साथ सरकार बनाएंगे? जी हाँ, ऐसा ही ऑफर आरजेडी की तरफ से दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ ही एक और बड़ी खबर निकल कर सामने आई है। अब NDA में फूट पड़ गई है। नए कृषि कानून के विरोध में अब अकाली दल के बाद एक और दल ने NDA का साथ छोड़ दिया है। जी हाँ दोस्तों, दोनों खबरों के बारे में आपको विस्तार से जानकारी देंगे, लेकिन इससे पहले अगर आप भी किसानों के समर्थन में डट कर खड़े हैं, अगर आप भी किसानों की मांग को जायज मानते हैं तो वीडियो को लाइक कर अपना समर्थन जरूर दर्ज करें। साथ ही कमेंट कर अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताएं और साथ ही चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी को भी बजा लें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, जहां एक तरफ बिहार में NDA के नेतृत्व में Nitish Kumar ने यानी Nitish Kumar मुख्यमंत्री बने हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ अरुणाचल प्रदेश के मुद्दे को लेकर Nitish Kumar और भारतीय जनता पार्टी में तकरार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अब तेजस्वी यादव की पार्टी आरजेडी ने कहा है कि उनकी पार्टी Nitish Kumar से गठबंधन करने को तैयार है। Nitish Kumar को भारतीय जनता पार्टी से संबंध तोड़ने की चुनौती भी दी है। जी हाँ दोस्तों, इस खबर के बारे में आपको पूरा विस्तार से बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको बता दें, कृषि कानून के विरोध में NDA के अंदर एक और टूट हो गई है। जी आपको बता दें, अकाली दल के बाद कृषि कानून के विरोध में राजस्थान की राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी यानी RLP ने NDA से अलग होने का ऐलान कर दिया है। पार्टी के मुखिया एवं राजस्थान के नागौर से सांसद हनुमान बेनीवाल ने खुद NDA से अलग होने का ऐलान किया है। आपको बता दें, हनुमान बेनीवाल ने इससे पहले किसानों के आंदोलन का समर्थन करते हुए तीन सदस्यीय समितियों से इस्तीफा भी दे दिया था। अलवर जिले के शाहजहांपुर में किसान रैली को संबोधित करते हुए हनुमान बेनीवाल ने कहा कि मैं NDA के साथ फेविकोल से नहीं चिपका हुआ हूं। आज मैं खुद को राजग से यानी NDA से अलग करता हूं। बेनीवाल ने कृषि कानूनों के विरोध में शुक्रवार को किसानों के समर्थन में दिल्ली कूच का भी ऐलान किया था। अब RLP प्रमुख हनुमान बेनीवाल ने कहा कि मैंने कृषि कानूनों के विरोध में NDA छोड़ा है, एक कानून किसान विरोधी है। उनका कहना है कि मैं किसान आंदोलन का पूरी तरह से समर्थन करता हूं और किसान आंदोलन का समर्थन करते हुए किसी कानून के विरोध में NDA से अपना नाता तोड़ता हूं। हालांकि आपको बता दें, दिल्ली में किसानों का आंदोलन इकतीस दिन में पहुंच चुका है। इससे पहले NDA के सबसे पुराने सहयोगी दल अकाली दल ने भी किसी आंदोलन के समर्थन में ही NDA से नाता तोड़ लिया था। इसके अलावा अब कई और छोटे दल भी भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बनाने लगे हैं। हालांकि RLP के जाने से भले ही केंद्र की सरकार के सेहत पर कोई असर ना पड़े, लेकिन RLP का राजस्थान में कुछ इलाकों में अच्छा प्रभाव है। इससे भारतीय जनता पार्टी पर काफी असर पड़ सकता है। आपको बता दें, इससे अलावा कुछ अन्य दल भी खुद को किसानों के समर्थन में दिखाते हुए भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना सकते हैं। हालाँकि हनुमान बेनीवाल ने भारतीय जनता पार्टी को झटका तो दे ही दिया है। बात करते हैं बिहार की, तो बिहार में भी अरुणाचल प्रदेश के मुद्दे को लेकर सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। आपको बता दें, कल ही भारतीय जनता पार्टी ने Nitish Kumar के छह विधायकों को तोड़कर अपनी पार्टी में शामिल करा लिया था। अब जिसको लेकर जेडीयू काफी नाराज है। अब Nitish Kumar से आरजेडी ने भी गठबंधन करने का ऑफर दे दिया है और साथ ही भारतीय जनता पार्टी से संबंध तोड़ने की भी चुनौती दी है। अरुणाचल प्रदेश के जेडीयू के छह विधायकों को तोड़कर भारतीय जनता पार्टी ने अपने पाले में कर लिया है। इसको लेकर जेडीयू ने काफी कड़ी प्रतिक्रिया दी है। जेडीयू ने इस घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए इसे अनुचित और गैर दोस्ताना बताया है। हालाँकि राष्ट्रीय जनता दल ने संकेत दिया है कि अगर अरुणाचल प्रदेश में दल बदल के घटनाक्रम के बाद यदि मुख्यमंत्री Nitish Kumar भारतीय जनता पार्टी के साथ संबंध तोड़ लेते हैं तो उसके साथ नए सिरे से गठबंधन की संभावना बन सकती है। आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी ने कहा है कि गेंद जेडीयू नेतृत्व के पाले में है, जिन्हें समझना चाहिए कि अरुणाचल प्रदेश में जेडीयू विधायकों के सामूहिक रूप से भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का मकसद पुरानी बातों का बदला लेना है। आरजेडी नेता ने कहा है कि एक दशक पहले की बात याद की, जब नीतीश ने भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में भाग लेने पटना आए पार्टी नेताओं के लिए आयोजित रात्रि भोज रद्द कर दिया था। उनका कहना है कि मोदी इस बात को भूलने या माफ करने वाले नहीं है। आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का कहना है कि Nitish Kumar ने तब साफ कर दिया था कि उन्हें भारतीय जनता पार्टी से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वह गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ उस समय खड़े थे। मोदी ऐसे आदमी हैं जो इस चीज को भूलने वाले और माफ करने वाले बिल्कुल नहीं है। तिवारी का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की रणनीति पहले Nitish Kumar का कद छोटा करने की थी, जिसमें वह विधानसभा चुनाव में सफल हुई। अब उसने Nitish Kumar को अपमानित करना भी शुरू कर दिया है। उनका कहना है कि अरुणाचल प्रदेश में जेडीयू के छह विधायकों के भारतीय जनता पार्टी में जाने की और क्या व्याख्या की जा सकती है। हालाँकि अरुणाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के इस रवैये का जवाब देने के लिए यानी बदला लेने के लिए जेडीयू ने बड़ा प्लान तैयार किया है। वहीं जेडीयू की टूट पर आरजेडी के नेता तेज प्रताप यादव ने भी Nitish Kumar पर तंज कसते हुए कहा है कि Nitish Kumar खुद ही अपनी पीठ में छुरा घोपा है। आपको बता दें, आरजेडी ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को साथ आने का इशारा किया है। पार्टी के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी ने कहा है कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar कब तक अपमान सहेंगे, अगर उनमें साहस का यानी साहस है तो वे साहस का परिचय देते हैं तो हम उनका स्वागत करेंगे। उनका कहना है कि अरुणाचल प्रदेश में जो हुआ उस पर भारतीय जनता पार्टी ने साफ संकेत दिया है कि उसे Nitish Kumar की परवाह बिल्कुल नहीं है। उनका कहना है कि यह गठबंधन धर्म के साथ घात भी है। हालाँकि तिवारी ने इस घटना को लेकर Nitish Kumar पर भी तंज कसा है। तंज कसते हुए कहा है कि अब ऊँट पहाड़ के नीचे आ गया है। भारतीय जनता पार्टी ने जदयू के छह विधायकों को तोड़ लिया है। मुश्किल है कि Nitish Kumar प्रतिक्रिया देने से बच रहे हैं, जबकि वे जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। उनका कहना है कि जेडीयू ने अरुणाचल प्रदेश में सातों विधायकों की जीत पर जश्न भी मनाया था। साथ ही उनका कहना है कि जेडीयू की राष्ट्रीय परिषद की बैठक में भी अरुणाचल प्रदेश के विधायक आने वाले थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने रंग में भंग डाल दिया। आरजेडी नेता का कहना है कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी Nitish Kumar के सामने संकट खड़ी करेगी। उनका कहना है कि विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार नीतीश जी का इलाज करने के लिए चिराग पासवान का इस्तेमाल किया, उसका मकसद क्या था, यह धीरे धीरे खुलने लगा है। अब देखना है कि Nitish Kumar कब तक और कितना अपमान सहते हैं। उनका कहना है कि अगर वे साहस दिखाकर कोई फैसला लेते हैं तो हम Nitish Kumar का स्वागत करेंगे। हालाँकि अब अरुणाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के सर्वे का जवाब देने के लिए जेडीयू ने बड़ा प्लान बनाया है। जी आपको बता दें, अरुणाचल प्रदेश में Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू के विधायकों को भारतीय जनता पार्टी में शामिल कराने को लेकर हंगामा जारी है। अब बताया जा रहा है कि जेडीयू भारतीय जनता पार्टी को जल्द ही इसका जवाब देने की तैयारी कर रही है। खबर के मुताबिक जेडीयू बंगाल चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को नुकसान पहुँचाने की जोरदार रणनीति पर काम कर सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Nitish Kumar की पार्टी ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक भी बुलाई है। इस बैठक में बंगाल चुनाव को लेकर नए सिरे से रणनीति तैयार की जाएगी। पार्टी के साथ, यानी जेडीयू के साथ अरुणाचल प्रदेश में जो भारतीय जनता पार्टी ने किया है, उसका जवाब जेडीयू दूसरे राज्यों में देने की तैयारी कर रही है। हालाँकि बताया जा रहा है कि पचहत्तर सीटों पर जेडीयू चुनाव लड़ेगी, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में हुए घटनाक्रम के बाद पार्टी की रणनीति में बदलाव भी किया जा सकता है। वहीं पार्टी अब भारतीय जनता पार्टी को बंगाल में नुकसान पहुँचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी के गढ़ में ही अपना उम्मीदवार उतार सकती है। हालाँकि आपको बता दें, आरजेडी ने सीधा सीधा Nitish Kumar को ऑफ़र दिया है और कहा है कि यदि भारतीय जनता पार्टी छोड़कर वो आरजेडी से गठबंधन करने को तैयार है तो उनका हम स्वागत करेंगे। हालाँकि आरजेडी की इस ऑफ़र पर Nitish Kumar की तरफ़ से अभी तक कोई बयान सामने नहीं आया है, लेकिन अरुणाचल प्रदेश की घटना को लेकर कांग्रेस ने भी Nitish Kumar पर तंज कसा है। जी आपको बता दें, ऐसा पहली बार हुआ जब सत्ता में रहते हुए अपने सहयोगी दल के विधायकों को किसी बड़ी पार्टी ने अपने पार्टी में शामिल करा लिया है। माना जा रहा है कि सात में से छह विधायकों को अपनी पार्टी में शामिल कराकर भारतीय जनता पार्टी ने जेडीयू को एक कड़ा संदेश भी दिया है। भारतीय जनता पार्टी द्वारा जेडीयू विधायकों को अपनी पार्टी में शामिल किए जाने पर अब कांग्रेस ने भी जेडीयू पर निशाना साधा है और तंज भी कसा है। तंज कसते हुए कांग्रेस ने आरजेडी पर कहा है कि BJP विपक्षी पार्टी को तोड़ती रही है, पर अरुणाचल प्रदेश की घटना ने साफ़ कर दिया है कि अब वह सहयोगी दल को भी तोड़ने लगी है। हालाँकि इस घटना को लेकर आरजेडी के नेता तेज प्रताप यादव ने भी Nitish Kumar पर तंज कसा है। कहा, खुद ही अपनी पीठ में Nitish Kumar ने छुरा घोपा है। आपको बता दें, आरजेडी के नेता एवं पूर्व स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव ने तंज कसते हुए कहा कि अरुणाचल प्रदेश में जो कुछ भी हुआ है, वह बिहार में भी होने वाला है। यह बिहार में परिवर्तन का संकेत है, जहां जदयू गठबंधन भी बड़ी पार्टी की भूमिका खो चुकी है। तेज प्रताप ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि अरुणाचल प्रदेश से शुरुआत हो चुकी है, अब बिहार में भी इसका सफाया हो जाएगा। जेडीयू पूरी तरह से टूट चुका है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जी बहुत गलत फैसला लिया और खुद अपनी पीठ में छुरा मारने का काम किया है। हालांकि आपको बता दें, चुनाव के रिजल्ट आने के दौरान भी आरजेडी के नेता तेज प्रताप यादव ने और कांग्रेस पार्टी ने भी नीतीश कुमार को ऑफर दिया था कि वो NDA छोड़कर आरजेडी के साथ आकर सरकार बनाए, लेकिन आरजेडी की तरफ से दिया गया ऑफर जेडीयू ने ठुकरा दिया। इसके बाद तेज प्रताप ने एक बयान देते हुए कहा था कि बिहार में एक बार फिर से यानी 2021 में दोबारा से चुनाव हो सकते हैं। उनका कहना था क्योंकि जेडीयू टूट जाएगी, जेडीयू के कई नेता बगावत कर देंगे, इस वजह से बिहार में एक बार फिर से आने वाले साल 2021 में चुनाव हो सकते हैं। हालांकि यह दावा कितना सच साबित होता है यह तो आने वाले साल 2021 में ही पता लगेगा, लेकिन अभी भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को करारा झटका दे दिया है। अब इस झटके से नीतीश कुमार यानी जेडीयू में खलबली मची हुई है। अब इसका फायदा उठाने के लिए आरजेडी पूरी तरह से तैयार है और मैदान में भी कूद चुकी है।